Hello everyone and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है, जिस टॉपिक पे आज हम बात करने वाले हैं, वो आपको पहले ही पता चल गया होगा कि आज हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि यूनिवर्सिटी की तरफ से एक नोटिफिकेशन निकल के आई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि हमने इशू किए हैं admit cards of UG forth sem batch तो batch 2019। तो इस वीडियो में आज हम उसी रिगार्डिंग बात करने वाले हैं कि आप एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन करना होगा, ठीक है। जो भी आपके पास कोई ब्राउज़र होगा, ठीक है, चाहे क्रोम हो, ओपेरा मिनी हो या कोई और ब्राउज़र हो। तो सबसे पहले हम क्रोम में जाएंगे, ठीक है। जैसा आप सबको पता होगा कि जो आपके सामने इंटरफेस इस वक्त है, ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना होगा, university of Kashmir जो यहाँ पे है तो इसी पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो फिर इस तरह से कुछ इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो आपको क्या करना होगा, आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा। तो यहाँ पे लिखा है W W dot Kashmir university dot net, ये ऑफिशियल वेबसाइट है कश्मीर यूनिवर्सिटी की, तो इस पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो जब आप इस पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे है admissions, examination, research, e tutorials, distance education और लाइब्रेरी। तो आपको क्या करना होगा, जो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है, ठीक है, ये जो सेकंड ऑप्शन है आपके सामने एग्जामिनेशन, इस पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो इस पे क्लिक करते हैं। तो जब आप क्लिक करोगे तो उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो यहाँ पे लिखा होगा stop, evaluation status, result, evaluation status, तो ठीक है, इस तरह कुछ आपके सामने इंटरफेस आएगा। लेकिन आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको नोटिफिकेशन सेक्शन में जाना होगा, ठीक है। जो राइट साइड में है, ये जो लेफ्ट साइड में है ये मेनू है, और जो लेफ्ट साइड में है वो नोटिफिकेशन और वेट ए सेकंड एक्टिव लिंक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे जब आप स्क्रॉल डाउन करोगे, यहाँ पे लिखा है UG backlog exam fourth for sixth sem batch 2015, और जब आप तीसरी ऑप्शन पे आओगे, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है, ये जो नोटिफिकेशन नंबर थर्ड है ये है UG admit cards for forth sem, ये जो रजिस्ट्रेशन एंड pvt लिखा है 2019, और जो backlog कैंडिडेट्स है batch 2016 और 2018 के, ठीक है। तो ये जो backlog कैंडिडेट्स है batch 2016 और 2018 के, ठीक है, इनका भी एग्जाम होने वाला है, इनके भी admit cards आए हुए हैं। और जो batch 2019 है, ठीक है, यानी जो Regular batch 2019 है इनका एग्जाम होने वाला है, तो इनके admit cards भी आए हैं। और जो private, ठीक है, यहाँ पे लिखा है Regular और private है, ठीक है, तो Regular batch 2019 और जो backlog कैंडिडेट्स है, अगर हम backlog की बात करेंगे, जो backlog बैचेज है उनमें से 2016, और 2018 बैच के जो admit cards है वो आए हैं, ठीक है। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन। उसके बाद क्या करना होगा आपको, इस पर क्लिक करना होगा, ठीक है। तो उसके बाद जो पहला है यहाँ पे यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन नंबर है, ठीक है। अगर किसी के पास होगा यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर तो हर किसी के पास होता है ओबियसली, ठीक है। तो आप यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको करना होगा क्या, जो मतलब जिस तरह से मेरा था, मेरा था five zero four eight D R A two thousand this, ठीक है, ये मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर था, ठीक है। इसी तरह से आप लोगों का भी कुछ होगा, यहाँ पे लिखा होता है डी आर ए, ठीक है, D R A dash two thousand nineteen, ठीक है, D R A dash two thousand nineteen. अगर किसी पर्सन के पास मान के चलो कि टू जीरो फोर एट होगा तो उसके बाद होगा two D R A dash D R A two thousand seventeen, ठीक है। इस तरह से रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, ठीक है। आपको यहाँ पे फिल करना होगा जो ये आपके सामने, एक मिनट इसको मैं थोड़ा सा जूम करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको लिखना होगा for example two zero four eight D R A, यहाँ पे लिखना है dash D R A two thousand nineteen, okay. आप लोगों का batch यही है, ठीक है। फिर आपको सर्च पे कर, सर्च पे जाना होगा, ठीक है। तो सर्च पे अगर आप लोग सर्च करोगे तो ऑब्वियसली आपका जो एडमिट कार्ड है वो शो हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों को जो आपका यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको अगर आप लोगों को याद नहीं है तो आप क्या करोगे, आपका जो एंटर जो फॉर्म नंबर है, ठीक है, जो आपने एग्जाम फॉर्म भरा है उसके आ, उसके पास जो नंबर होता है, ठीक है, उसके ऊपर जो नंबर होता है आप उस पर भी सर्च कर सकते हो अपना एडमिट कार्ड, ठीक है। तो ये थी प्रोसेस, इस वजह से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और जो बाकी टॉपिक्स के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं, जो एमसीक्यूज रहते हैं या टॉपिक्स जो हम कवर करने वाले हैं वो हम इंशाल्लाह कवर करेंगे आने वाले वीडियोज़ में। टिल then अल्लाह हाफिज़।